हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Daily Updates Engineering में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NTPC से आई एक बड़ी रिक्वायरमेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Mining Sirdar Overmen के लिए एक बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट आ चुकी है। लगभग जो है 200 सीट पर यह रिक्वायरमेंट है। इसको लेकर के आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि NTPC यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, यह एक गवर्नमेंट कंपनी है। इसमें Mining Sirdar Overmen के लिए रिक्वायरमेंट आ चुकी है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बड़ी इन्फॉर्मेशन ये देना चाहता हूं कि अगर आप लोग Mining जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि Mining Sirdar, overman, surveyor, first class manager, second class manager, इसके अलावा Mining मेट, Mining फोरमैन, इसके अलावा second class manager, first class manager, तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर आप लोगों के सामने शो हो रहा है। दोस्तों इसके अलावा जो है हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू का नोट्स भी अवेलेबल है। अगर आप लोग ये नोट्स लेना चाहते हैं तो भी आप लोग मुझसे कॉल कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। मेरा नंबर आप लोगों के सामने शो हो रहा है। दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, NTPC यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन की तरफ से जो है अपना रिक्वायरमेंट आ चुकी है। दोस्तों ये जो NTPC है इसमें जो रिक्वायरमेंट आई है इसमें दो भाग में आप लोगों का पेपर होगा, यानी कि दो स्टेज में होगा। फर्स्ट स्टेज जो होगा यह रिटन टेस्ट होगा 100 नंबर का। इसके बाद जो है आपका सेकंड स्टेज होगा, यह भी जो है अपना 100 नंबर का होगा। फर्स्ट स्टेज में जो बच्चे क्वालिफाई करते हैं उनको सेकंड स्टेज में जाने का मौका मिलेगा। इसके बाद जो है आप लोग दो एग्ज़ाम दे करके NTPC में सेलेक्ट हो सकते हैं। आज ही जो है ये रिक्वायरमेंट आई है दोस्तों। इसके लिए जो है हम लोग आगे आप लोगों को बताने वाले हैं कि कितनी इसमें सैलरी मिलने वाली है। एक अच्छी खासी सैलरी है दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें Mining Sirdar के लिए टोटल 103 यानी कि 103 पोस्ट पर रिक्वायरमेंट है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 55, एससी के लिए जो है 9, एसटी के लिए 25, ओबीसी के लिए अपना 7, ईडब्ल्यूएस के लिए 7। इस प्रकार से अगर आप टोटल को मिला दें तो आपको जो है 103 रिक्वायरमेंट देखने को मिलती है ओनली Mining Sirdar के ऊपर। इसके अलावा जो है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि Overmen के लिए जो है टोटल 74 रिक्वायरमेंट है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 43, एससी कैटेगरी के लिए जो है अपना 6, इसके अलावा जो है आपको एसटी कैटेगरी के लिए 18, ओबीसी के लिए 3, ईडब्ल्यूएस यानी कि जो है अपना ईडब्ल्यूएस के लिए 4 सीट पर रिक्वायरमेंट है। टोटल आप मिला दें तो 74 सीट हो जाती है। 74 सीट Overmen के लिए काफ़ी होती है दोस्तों। आप लोग जो है इसमें पूरे ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, कोई इसमें रेस्ट्रिक्शन नहीं है। एक्सपीरियंस प्रोफाइल की मैं बात करूं तो इसमें जो है आप लोगों का जो एक्सपीरियंस मांगा हुआ है उसमें एक साल आप लोगों का ओपन कास्ट का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अपर एज लिमिट की बात करें तो 57 इयर्स अपर एज लिमिट है। Overmen की जो सैलरी होगी पचास हज़ार रुपये पर मंथ और Mining Sirdar की चालीस हज़ार रुपये per month. Fix term basis पर इसको रखा जाएगा। तीन साल के लिए जो है आप लोग इसमें कंटिन्यू जॉब कर सकते हैं। तीन साल बाद भी जो है आपको ये कंटिन्यू कर सकता है। अगर अपर एज लिमिट की बात करें तो दोनों में जो है 57 ईयर्स है, यानी कि 57 ईयर्स से कम के हैं अगर आप लोग तो पूरे ऑल ओवर इंडिया से इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है अगर आप लोग डिप्लोमा वाले हैं, Mining Sirdar के लिए अप्लाई करते हैं तो Mining Sirdar का सर्टिफिकेट, इसके अलावा जो है आपको फर्स्ट एड सर्टिफिकेट और गैस टेस्टिंग का सर्टिफिकेट लगेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग बात करें लास्ट डेट की तो इसमें जो लास्ट डेट रखा गया है 15 मार्च 2022 रखा गया है। 24 जनवरी 2022 से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जा रहा है और अपना जो है 15 मार्च 2022 तक आप लोग जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पूरे ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप लोग ओनली महाराष्ट्र से अप्लाई कर सकते हैं, एमपी से या झारखंड से, जबकि पूरे ऑल ओवर इंडिया से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और एक जो है अच्छी खासी जॉब पा सकते हैं। दोस्तों काफ़ी लोग होते हैं जिनके पास अच्छा एक्सपीरियंस होता है। Overmen के लिए इसमें पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। इसके अलावा जो है आपका Mining Sirdar के लिए ओनली एक साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। एक साल ओपन कास्ट है तो आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank.